मैं कौन होती हूँ बोलने वाली? ये है हमारा राजपूत परिवार, जहाँ साधना और मीना, जिठानी और देवरानी दोनों साथ में रहती हैं। वैसे कहने को तो ये परिवार साथ में ही रहता है, लेकिन यहाँ राज बस एक का ही चलता है और वो है हमारी साधना जी जी का। अरे अब सास के जाने के बाद वही तो है जो इस घर में सबसे बड़ी है। लेकिन हाँ, उन्हें ऐसा लगता है कि फिर भी वो इस घर में कोई नहीं होती है बोलने वाली। <laughs>
अरे मैं होती कौन हूँ अब बोलने वाली? तने जैसा चोखा लागे वैसा कर मीना। मैं तो बस बड़ी होने के नाते कह रही थी कि घर में त्योहार वाला दिन है, इसलिए चार पांच पकवान तो बनना चाहिए। एक दो मिठाई बना दो और नाश्ते में कचौरियां बना दो बस।
जी जी आपकी बात सही है, लेकिन हम ये कह रहे थे कि इतना सब बनाने में वक्त बड़ा लग जाएगा, तो थोड़े पकवान कम बना ले तो हम।
अब वही बात है ना, मासा होती तो उसकी बात कोई टालता था क्या? लेकिन यहाँ तो मैं हूं ना, होती कौन हूं मैं बोलने वाली? लेकिन मीना, तुझे ऐसी मेरी बात को टालना कौन ही चाहिए।
अरे ठीक है जी जी, हम बना देते हैं जैसा आपने कहा है।
हाँ और सुनो, त्योहार वाला घर से लाइट भी लगा देना ठीक से।
जी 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 लगवा देती हूँ।
तो देखा आपने, साधना को बोलने का हक तो नहीं है, ये कहकर वो अपनी हर बात मनवा लेती है और कोई उसकी बात को टालता भी नहीं है। वैसे मीना जब से इस घर में ब्याह के आई है तब से उसने साधना के सामने कभी मुंह नहीं खोला था। उसने क्या, घर में कोई भी साधना की बात को नहीं टालता था।
विजय, कल पंडित जी को दक्षिणा दिया ना, ठीक है?
जी भैया, आप बता दीजिए कितनी देनी है, हम दे आएंगे।
इक्कीस हजार दिया ना, उन्होंने माँ की शांति पूजा भी करवाई थी ना, अभी इतने ही ठीक रहेंगे। अरे इक्कीस हजार, इतनी दक्षिणा कौन देता है? शांति पूजा ही तो करवाई है मासा की, और मासा को ऊपर जाकर थोड़ी ना फल खिला कर आया है पंडित जी। ना ना, इतनी दक्षिणा देने की कोई जरूरत ना है, इक्यावन सौ रुपया दे आना बस काफी है।
भाभी साहब, इक्यावन सौ रुपये कम है, बहुत कम है।
अरे ना ना, कोई कम ना है, आपको क्यों कम लागे हैं देवर जी? अरे कम तो मन्ने भी लागे हैं साधना, हमें इतनी कम दक्षिणा कौन ही देनी चाहिए। हाँ फिर क्यों माने हो सब मेरी बात ने? मैं होती कौन हूँ बोलने वाली? जिसे जय करना हो वो करो, हमारी इस घर में कोई इज्जत ही ना है, सब लोगों को बस अपनी चलानी है।
अरे नाना भाभी, ऐसी कोई बात ना है, हम तो बस ऐसे ही अपनी बात रख रहे थे। आप इस घर की बड़ी हैं, आपको ज़्यादा पता है कि क्या सही है और क्या गलत है।
हाँ विजय, जो तेरी भाभी सा ने कहा है वही कर देना, ठीक है?
जी ठीक है भाई साहब, कल ही मैं पंडित जी के पास चला जाऊंगा।
हालांकि सबको पता होता था कि साधना के कुछ फैसले गलत होते हैं, फिर भी कोई उसके सामने कुछ बोल नहीं पाता था।
सुनो, इक्यावन सौ रुपये तो बहुत कम है। मैंने साधना के सामने कुछ कहा नहीं, तो एक काम करना, पंडित जी को इक्कीस हज़ार और कुछ मिठाई भी लेकर जाना उनके लिए, ठीक है?
हाँ भाई साहब ये सही है, भाभी साहब के सामने तो मैं भी कुछ कह ना पाया, लेकिन मैंने भी ये बात ही सही लगा।
और पर देखना कि तेरी भाभी साहब को इसका पता ना लग जाए, नहीं तो बवाल कर देगी घर में।
अरे भाई साहब समझ गया मैं।
कई बार घर की शांति को बनाए रखने के लिए सबको थोड़ा बहुत चुप रहना ज़रूरी होता है। बस इसी बात को समझकर घर में हर कोई साधना की बात को कभी नहीं टालता था। जहाँ छोटी से छोटी बात तक साधना की मर्जी से होती थी, वहीं मल्हार और राज की शादी की बात और लड़की पसंद करने का हक भी साधना ने अपने पास ही रखा था।
मल्हार इस घर का बड़ा बेटा है, पहले उसकी शादी होगी फिर ही राज के लिए लड़की ढूंढेंगे।
जी बिल्कुल भाभी साहब, यही सही है।
इसलिए आज शाम को ना मल्हार को देखने के लिए लड़की वाले आ रहे हैं। देखो सब लोग सुन लो, मुझे कोई भी कमी करनी चाहिए शाम की तैयारी में। आ
जी ताई साहब, सब कुछ अच्छे से हो जाएगा।
जी भाभी साहब, मैं नाश्ता पानी चाय मिठाई सबका बंदोबस्त कर लूँगी, आप चिंता क्यों नहीं करो।
मल्हार चल मैं थारे कपड़े निकाल दूँ, चल छोरा आ जा।
अब मैं खुद निकाल लूँगा मासा, आप बैठिए ना।
अरे ऐसा कैसे है, तू कुछ भी निकाल के पहन के आ जाएगा? मैं तुझे बताऊं कि क्या पहनना है, आजा छोरे।
अरे पर मासा।
अरे परवर छोड़, चल जल्दी से आ।
मासा ये खुद के बेटे के ऊपर तो हुक्म चला ही रही है, लेकिन मेरी शादी भी यही करवाने वाली है। मुझे अपनी पसंद से शादी करनी है।
अरे चुप कर, तुझे पता है ना इस घर में साधना भाभी साहब के आगे कोई नहीं बोलता।
मासा लेकिन ये तो गलत है ना, सब कुछ वही क्यों फैसला लेती है? हम क्या पहनेंगे, कहाँ घूमने जाएंगे, हम क्या खाएंगे? मैं तो जब से बड़ा हुआ हूँ तब से देख रहा हूँ कि वही सब कुछ तय करती हैं।
अरे वो घर की बड़ी है बेटा, मासा के जाने के बाद उन्होंने ही घर को संभाला है। अब अगर बड़ों की बात नहीं मानेंगे तो किसकी मानेंगे? चल तू भी तैयार हो जा, मल्हार को लड़की वाले देखने आते ही होंगे।
क्या फ़ायदा, आखिरी फैसला तो ताई साहब ही लेने वाली है।
पिछली पीढ़ी हो या आने वाली पीढ़ी, इस घर में साधना के आगे कोई कुछ नहीं कहता था। शाम को लड़की वाले आते हैं और साधना को पूजा पसंद आ जाती है।
भाई मन्नत तो आपकी छोरी बड़ी पसंद है, आप ये रिश्ता पक्का समझिए।
जी लेकिन एक बार आप अपने बेटे से भी पूछ लेती तो अच्छा रहता।
अरे मारे छोरे से क्या पूछना है, मैंने कह दिया बात है, वो मारी बात को कभी नहीं टालेगा।
लगता है आपका बेटा आपकी बात को बहुत मानता है।
इस घर में सब लोग भाभी साहब की बात को मानते हैं, वो घर की बड़ी है ना।
ये तो बड़ी अच्छी बात है कि आपके घर में इतना भाईचारा है।
अरे अब मैं होती कौन हूँ कुछ बोलने वाली, लेकिन पूरे परिवार को लगता है कि मन ही सब फैसले लेने चाहिए, तो मैं भी सबका मान रख लेती हूँ बस। अब बड़े होने के नाते इतना तो कर ही सकती हूँ मैं।
जी जी, ये तो सही बात है। तो हम ये रिश्ता पक्का समझते हैं। आगे का मुहूर्त कैसे निकलवाना है वो आप बता दीजिएगा हमें, हम उस हिसाब से सारी तैयारी कर लेंगे।
जी जी, हम आपको बता देंगे।
मल्हार की शादी तय होने से पूरे परिवार में खुशी की लहर सी छा गई थी और साधना ने तो अकेले ही मल्हार की शादी कैसे करनी है वो भी तय कर लिया था।
क्या हुआ भाई, यहाँ अकेले क्यों खड़ा है?
अरे कुछ नहीं, बस वही पुराना किस्सा मासा का कि मुझे कैसे शादी करनी है, मुझे क्या पहनना है, शादी में कौन सा खाना होगा, कौन लोग आएंगे, वो तक मासा ने ही तय कर लिया, जैसे मेरी नहीं उनकी शादी हो।
<laughs> तुझे तो पता ही वो कैसी है, उनके आगे आज तक कोई बोल पाया है क्या?
हाँ, लेकिन अब हमारी बीवियां आने वाली है, तुझे क्या लगता है वो इस बात को सहन कर लेंगी भाई?
पता नहीं, वो तो मुझे तो लगता है जैसे तेरे साथ हो रहा है वैसे ही मेरे साथ भी करने वाली है। मेरी शादी में वो मुझसे क्या, मेरी माँ सा से भी कुछ सलाह नहीं लेंगी।
अरे वो मेरी मासा है, लेकिन कई बार लगता है कि उन्हें किसी को बोलना चाहिए कि वो जो कुछ कर रही है वो गलत है।
ऐसा नहीं हो सकता ना भाई, दादी सा के गुजरने के बाद उन्होंने ही घर को संभाला है, सब लोग उनकी बड़ी इज्जत करते हैं। इस घर में तो कोई उनके आगे कुछ नहीं कहेगा।
हाँ, तेरी बात भी सही है।
मल्हार और राज के चाहे अपनी शादी को लेकर कितने ही अरमान क्यों ना हो, लेकिन उन्हें भी अंत में साधना की बात को मानना ही था। मल्हार की शादी हो चुकी थी, अब साधना राज के लिए लड़की खोज रही थी, लेकिन अभी तक तो पूजा को ही इस घर के नियमों को समझने में दिक्कत हो रही थी। चाची साहब, खाने में क्या बनाना है?
वो तो साधना भाभी साही बताती है, वो जो कहती है ना वही खाने में बनता है।
अच्छा अच्छा। चाची साहब, यहाँ सब कुछ मासा के हिसाब से होता है क्या? क्यों? मेरा मतलब है इस घर में क्या आएगा, क्या बनाया जाएगा, क्या पहना जाएगा, सब कुछ मासा ही बताती हैं।
हाँ बेटा, मेरी सास के जाने के बाद इस घर को साधना भाभी सा नहीं संभाला है, इसलिए उनके अनुसार ही सब कुछ होता है।
लेकिन आप भी तो इस घर की बड़ी हैं, आपको नहीं लगता इस घर में सबकी राय लेना ज़रूरी है?
अरे कोई बात नहीं ना बेटा, इस घर में तो सबको आदत है, तुम्हें भी पड़ जाएगी।
अब वैसे तो आजकल के बच्चे सब अपनी ही करते हैं, मैं होती कौन हूँ बोलने वाले बीच में। लेकिन बहुरानी तुम अभी अभी आई हो ना इस घर में, आते ही ये सब में मत लग जाओ, ठीक से? पहले रसोई का काम संभालो और उसके बाद ये सब चुगली और बातें करती रहना, ठीक से? चलो खाने में आज दम आलू की सब्जी, दाल और रोटी बनेगी, जल्दी से बना लो।
जी माँ जी सा। पूजा आते ही समझ गई थी कि इस घर में साधना के सामने कोई कुछ भी नहीं कहता, लेकिन उसे अब ये बात कुछ खास अच्छी नहीं लग रही थी।
मासा, कल मैं और पूजा कुछ दिन के लिए मनाली जा रहे हैं घूमने के लिए।
मनाली क्यों जा रहे हो? वहां कितनी ठंड होगी। ना बाबा ना, वहां जाने की कोई जरूरत ना है।
लेकिन पूजा को मनाली जाना है, उसकी बहुत इच्छा है मासा, जाने दीजिए ना।
अरे इच्छा का क्या करना है, वहां ठंड कितनी पड़े है। तुम दोनों जयपुर घुमाओ और चार पांच दिन जाकर करोगे क्या? अरे तीन दिन ही बहुत से।
ताई साहब, भाभी साहब का मन है तो जाने दीजिए ना।
राज, एक तो बड़े बात कर रहे हो तो छोटों को बीच में बोलना नहीं चाहिए, ठीक से?
सॉरी ताई जी।
और रही बात मनाली की, तो अब मैं होती कौन हूँ कुछ भी कहने वाली? जहां जाना है वहां जाओ, जो करना से करो।
अरे मासा, आप गुस्सा क्यों कर रही है? कोई बात नहीं, जयपुर ही चले जाते हैं, अगली बार मनाली चले जाएंगे।
हाँ, जैसी तुम्हारी इच्छा। मैं होती कौन हूँ कुछ भी कहने वाली? अरे मल्हार बेटा, तुम दोनों को घूमना ही है ना, तो मनाली जाओ कि जयपुर, क्या फर्क पड़ता है।
जी बाबा साहब।
मल्हार ने तो अपनी माँ की बात मान ली, लेकिन पूजा को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी और ये बात उसके चेहरे पर साफ दिख रही थी।
तुम्हें बहुत बुरा लगा है ना?
जब पता ही था कि बुरा लगेगा इस बात से, तो माने ही क्यों मासा की बात?
अरे वो नाराज हो जाती इसलिए मैंने हाँ कह दिया।
अरे उनकी वजह से बाकी दुखी हो वो चलेगा, लेकिन वो दुखी नहीं होनी चाहिए। ऐसा क्यों इस घर में, मुझे समझ में नहीं आता।
देखो तुम गुस्सा मत हो, मैं वादा करता हूँ कि मैं तुम्हें मनाली ले जाऊंगा पक्का।
बात आज की नहीं है मल्हार, हमारे खाने से लेकर हमारे निजी फैसले तक सब कुछ वही फैसला करती है, ये सही नहीं है।
अरे वो घर की बड़ी है, छोड़ो ना इस बात को, जाने दो, अपना मूड सही कर लो।
मेरी बात को याद रखना, इस बात को लेकर इस घर में एक दिन बहुत बड़ा बवाल होगा, देखना तुम। पूजा को इस घर में आए कुछ ही वक्त हुआ था, लेकिन उसे भी समझ में आ गया था कि साधना के आगे कोई कुछ भी नहीं कहने वाला। यहाँ तक कि साधना ने राज की शादी भी तय कर दी, वो भी उसे बिना लड़की दिखाए।
माँ साहब समझ नहीं रही है, मेरी जिंदगी का सवाल है, मैंने इस लड़की को देखा भी नहीं है और उनसे मेरी शादी तय कर दी।
मैं जानती हूँ बेटा तुझे कैसा लग रहा होगा, लेकिन भाभी साहब कुछ गलत फैसला नहीं लेंगी तेरे लिए।
भाभी साहब आप ही समझाइए ना प्लीज, मैं ऐसे कैसे शादी के लिए हाँ कर दूं? मैंने देखा ही नहीं है उस लड़की को, बात भी नहीं किया है, मुझे पता भी नहीं है वो क्या सोचती है मेरे बारे में।
चाची जी राज ठीक कह रहा है, ऐसे कैसे मासा ने उसकी शादी तय कर दी? आपको बोलना चाहिए मासा को।
लेकिन मैं कैसे उन्हें कुछ भी कह दूं, मैंने तो आज तक उनके सामने कुछ नहीं कहा।
मासा ये मेरी जिंदगी का सवाल है, मैं ये शादी नहीं कर सकता हूँ।
चाची सा, राज को अपनी पूरी जिंदगी बितानी है उस लड़की के साथ, बिना उसे जाने बिना उसे समझे वो कैसे हाँ कह दे?
आपके लिए भी तो भाभी साहब ने हाँ कहा था ना।
चाची सा, लेकिन हम दोनों ने एक दूसरे से बात की थी और उसके बाद ही मैंने मल्हार को हाँ कहा था। ये बात मासा को नहीं पता है।
क्या तुम दोनों ने मेरी मर्जी के खिलाफ बात की थी मल्हार?
हाँ मासा, ये बात सच है। मैं ऐसे ही किसी के साथ अपनी जिंदगी नहीं बिता सकता था और मुझे पता था कि आप इस बात के लिए हाँ नहीं कहेंगी, इसलिए मैंने चुपके से पूजा से मुलाकात की थी।
हाँ हाँ, मैं कौन होती हूँ कुछ भी कहने वाली। जा जा राज, तू भी यही कर ले, जाकर चुपके से उस लड़की से बात कर ले। मैं होती कौन हूँ इस घर में किसी को कुछ भी कहने वाली।
मासा आपको पता है, आप जो ये बोलती रहती है ना, मैं होती कौन हूँ होती कौन हूँ बोलने वाली, ये सच बात है।
पूजा बेटा चुप हो जा।
नहीं चाची साहब, आज नहीं, किसी को तो इस घर में इन्हें बताना ही होगा कि ये जो कर रही है वो गलत है। किसी भी इंसान को हक नहीं है कि वो किसी दूसरे के हिस्से के फैसले ले सके। ये हर किसी की जिंदगी के फैसले खुद ही लेती है। खाना क्या बनाना है, किसको कहाँ घूमने जाना है, किसको क्या देना है, किसको क्या लेना है। आज तो इन्होंने हद ही पार कर दी। राज की शादी उससे बिना पूछे तय कर आई है।
बस छोरी, इस घर में कोई मुझसे ऐसे बात नहीं कर सकता। कौन कहता है कि मैं गलत हूँ?
आज आप सबको कहना ही होगा, वरना आप सब कभी भी इनकी गलती को नहीं बता पाएंगे।
पूजा सही कह रही है साधना, तुम गलत हो।
भाभी साहब गलत है।
मेरे बेटे की शादी का फैसला उससे बिना पूछे नहीं होगा। भाभी साहब गलत है इस बात में।
आपने हर बात पर अपनी चलाई है मासा, कभी हमारी बात को नहीं सुना। आप गलत हैं।
मैं बिना देखे इस शादी के लिए हाँ नहीं कहूंगा ताई साहब, आप गलत हैं।
हाँ हाँ, जिसे जो करना है करो, मैं होती कौन हूँ किसी को कुछ कहने वाली।
आज आपका ये पैतरा काम नहीं आएगा मासा। आज कोई नहीं कहेगा कि नहीं नहीं आप अपनी मर्जी की करिए।
छोड़ो उसे, ठीक ही खुद हो जाएगी। पूजा बहू ठीक कह रही है, उसे बताना जरूरी था कि वो जो कर रही है वो गलत है। आज से इस घर में सबकी सहमति के बिना कोई काम नहीं होगा।
हाँ बाबा साहब, आप सही कह रहे हैं। वैसे भी मैं होती कौन हूँ कुछ कहने वाली।
<laughs>